दोस्तों क्या सब्मारीन के डीकमिशन होने के बाद इसके न्यूक्लियर रियक्टर को खुले में ही रख दिया जाता है? क्या इससे रैडियेशन नहीं फैल जाएगा? दरसल अमेरिका और सोवेट यूनियन के बीच एक सॉल्ट ट्रीटी हुई थी जिसके तहत जब भी दोनों देशों में कोई भी न्यूक्लियर पावर्ट सब्मारीन डीकमिशन की जाएगी तो कन्फर्मेशन के लिए इसके न्यूक्लियर रियक्टर वाले हिस्से को खुले आस जाता है और इसमें न्यूक्लियर मैटीरियल भी समाप्थ हो चुका होता है इसलिए न्यूक्लियर रियडियेशन भी नहीं होता है